यहाँ से एक सवाल जो पिछले क्लास में होमवर्क दिया था मैंने, वो क्या दे रखा था? यहाँ पे एक स्ट्रिंग से एक बॉल कनेक्टेड है और इसका मास दे रखा है दो केजी के बराबर और इसकी इस डायरेक्शन में वेलोसिटी कितनी है? फोर मीटर पर सेकेंड के बराबर, ठीक है? तो मैंने पूछा था टेंशन टी की वैल्यू बताने के लिए, ठीक है? तो चलो यार, टेंशन टी की वैल्यू अगर मान लो मैं इसके ऊपर बैठ करके देखूँ, ये सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रहा है। अब एक बात सोचो कि इसके ऊपर अगर बैठ करके आप देखोगे तो कौन कौन सा, एक तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा नीचे के डायरेक्शन में एम वी स्क्वायर अपॉन कितना, आर के बराबर, और ये जो लेंथ है वही उसका रेडियस होगा और ये वन मीटर के बराबर है। ये ऊपर कौन सा टेंशन टी लगेगा और नीचे के डायरेक्शन में एम जी लगेगा। क्या लिखेंगे आप फिर से? तो टेंशन आपको ये अब रेस्ट पे दिखेगा तो टी इक्वल्स टू क्या लिखोगे, M G plus M V square by R, यही आएगा। M G plus M V square by R put करोगे twenty plus two into sixteen upon कितना वन, किसके बराबर फिफ्टी टू न्यूटन। क्या ये चीज क्लियर हुआ सभी को? हाँ कि ना? ये करवा दिया था मैंने, किसी ने भेजा था कि सर यही करा, यही होमवर्क दिया था। लो भाई यहाँ से देखो, चलो कुछ इसी तरीके का एक सवाल दिया था, कोई दिक्कत नहीं, करो यही सवाल। यहाँ से मान लो ये एंगल कितना है थर्टी सेवन डिग्री, इसका मास m है और m की वैल्यू कितनी है दो के जी के बराबर, और ये लेंथ वन मीटर है। इस समय ये velocity v equals to two metre per second से जा रहा है, तो हमें टेंशन टी की वैल्यू बतानी है। फटाफट सॉल्व करो एक बार, टेंशन टी की वैल्यू बतानी है, टेंशन टी की वैल्यू बतानी है अपने को। दो के जी का मास है, ये लेंथ वन मीटर है, वेलोसिटी दो मीटर पर सेकंड है, हमें टेंशन टी की वैल्यू बतानी है। फटाफट सॉल्व करो, अभी सवाल ही सवाल करने वाले हैं अपन, थोड़े से इस टाइप के सवाल करेंगे, उसके बाद और अलग अलग टाइप्स आते जाएँगे। आज सभी का आंसर आना चाहिए, ध्यान रखना, कोई ऐसा नहीं हो कि बस ले करके चुपचाप बैठा हुआ रहे। टेंशन टी की वैल्यू बतानी है अपने को। दो केजी का मास है, वेलोसिटी दो मीटर पर सेकेंड से ही ऊपर जा रहा है, थर्टी सेवन डिग्री एंगल है, लेंथ वन मीटर है, हमें टेंशन टी की वैल्यू बतानी है। सेंट्रीफ्यूगल का डायरेक्शन है ना, सेंट्रीफ्यूगल के लिए आप एक काम करो, जैसे देखो जो भी बेटा डाउट हो नहीं समझ आए बेहिचक पूछ लिया करो आप लोग। जैसे मान लो ये हमारा कुछ इस तरीके का सर्कुलर पाथ है, ठीक है, अब इसके ऊपर जब आप बैठोगे तो सेंट्रीफ्यूगल किधर लगेगा? इधर की डायरेक्शन में। जो सेंटर तो यही होगा, सेंटर इधर की तरफ होगा तो इस सेंटर से बाहर की तरफ लगेगा। क्यों? क्योंकि इसका जो एक्सेलरेशन होगा एक सेंटर की तरफ होगा तो इससे बाहर की तरफ होगा, सेंटर से बाहर की तरफ होगा। जिसको भी नहीं समझ आए कोई भी चीज बेहिचक आप पूछ लिया करो बेटा, सेंटर से बाहर की तरफ लगेगा, ठीक है। कितना आ रहा है टेंशन? 28। बाकी लोग भी निकालो, बिल्कुल सभी का आंसर आना चाहिए। देखो कुछ नहीं करना है, इसके ऊपर बैठ जाओ, इसका एफबीडी बनाओ और देखो आपको ये रेस्ट पे दिखेगा तो वहां से टेंशन टी निकालना है बस। इक्वेशन जैसा यहाँ लिखा है एग्जैक्टली वैसे ही करना है अपने को। टेंशन टी की वैल्यू कुछ नहीं करना है, इसके ऊपर आप पहले बैठ जाओ, टेंशन वगैरह निकालो। चलो यार अब एक बार देखते हैं अब इस वाले केस में। चलो एक बार देखो, क्या इसके ऊपर एक एमजी फोर्स लगेगा? हाँ कि ना? इसके ऊपर एक नीचे के डायरेक्शन में एमजी लगेगा और ये रस्सी से बांध रखा है तो इसके ऊपर एक टेंशन टी भी लगेगा और इसका acceleration M V square by R इधर की तरफ है तो ये जो फोर्स लगेगा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, जब हम इसके ऊपर बैठ के देखेंगे तो कितना लगेगा? M V square by R और आर की जगह पे एल के बराबर। क्या यही सारा फोर्स लगेगा? हाँ कि ना ये बताओ, क्या यही सारा फोर्स लगेगा? हाँ या ना? एक तो टेंशन टी नीचे एम जी और इधर के डायरेक्शन में M V square by L. चलो यार ये 37 डिग्री तो ये भी किसके बराबर? 37 डिग्री, ठीक है भाई। अब एक बात सोचो, M V square by R की डायरेक्शन यहां से देखो, मैं बोल रहा हूँ सेंटर की तरफ लगता है, ये सेंटर होगा, ये जो सर्कुलर पाथ होगा उसका सेंटर ये होगा और इसका एक्सेलरेशन सेंटर की तरफ, तो इससे बाहर की तरफ M V square by L force लगेगा, ठीक है भाई। यहां से देखो इसके ऊपर देखें तो ये हमें कैसा दिख रहा है रेस्ट पे, तो mg का एक कंपोनेंट इधर की तरफ आएगा mg cos 37, mg cos 37 और इधर के डायरेक्शन में आएगा mg sin 37। हाँ कि ना ये बताओ, इधर के डायरेक्शन में mg cos 37, इधर के डायरेक्शन में mg sin 37, हाँ या ना? अब एक बात देखो, इस डायरेक्शन में अगर हम लोग बात करें तो क्या बेटा यार रिप्लाई आप लोग सभी किया करो, पता है उससे आप एक्टिव रहोगे तभी सवाल पूछ पाओगे। चलो इधर टेंशन टी इक्वल्स टू जो इस डायरेक्शन में फोर्स है सबको बैलेंस करेगा, तो कितना T equals to M G cos 37 degree plus M V square upon कितना एल। तो एम जी की वैल्यू कितना है मास दो K G, twenty into cos thirty seven four by five plus two into V square की वैल्यू फोर बाई कितना वन, कितने किसके बराबर ये किसके बराबर आएगा? फोर फोर जा सिक्सटीन और प्लस एट कितना आएगा? ट्वेंटी फोर न्यूटन। क्या ये क्लियर हुआ सभी को? हाँ कि ना? सभी को समझ आया ये? जिससे भी नहीं हुआ था, क्या ये समझ आया उनको? हाँ कि ना? चलो यार, एक सवाल और करते हैं सेम टाइप का, लेकिन वो सभी का आंसर सही आना चाहिए उसमें। एक सवाल और करते हैं सेम टाइप का। हम्म, चलो। चलो यार सेम टाइप का एक और सवाल दे रहा हूँ, इस बार सभी का आंसर आना चाहिए। जितने लोग हैं क्लास में सभी का आंसर आना चाहिए। यहाँ से देखो भाई, एक ये बॉल है, ये इधर के डायरेक्शन में कितने से जा रहा है? मान लो चार मीटर पर सेकंड से जा रहा है। इसकी लेंथ मान लो वन मीटर, मास मान लो एम दिया हुआ और एम की वैल्यू थ्री के जी के बराबर, ठीक है। और यहाँ एंगल कितना, तो 53 डिग्री। चलो भाई बताओ, यहाँ पे टेंशन टी की वैल्यू बताओ। इस वाले सवाल में टेंशन टी निकालना है, बिल्कुल पिछले सवाल जैसा है। टेंशन टी की वैल्यू देखो, बिल्कुल अब सवाल करेंगे उसी से सीखते जाना है। कॉन्सेप्ट हमने जो सेंट्रीपिटल और सेंट्रीफ्यूगल का देखा, आप हमेशा ब्लॉक के ऊपर जो भी बॉल या ब्लॉक सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रहा है, आप उसके ऊपर बैठ जाओ। इसका अगर सर्कल ड्रॉ करें तो ये सर्कल कौन सा आएगा, तो कुछ इस तरीके का आएगा, यही सर्कल होगा। चलो यार एक बात देखो, इस वाले केस में अगर हम लोग देखें तो इसका एफबीडी बनाते हैं, ठीक है भाई। काफी सारे आंसर आए, 66, 72, बहुत अलग अलग आंसर आए। चलो देखते हैं अब यहाँ से। यार एक बात देखो, इसके ऊपर एक तो टेंशन टी इधर की तरफ लगेगा, नीचे के डायरेक्शन में एक एम जी लगेगा, और जब आप इसके ऊपर बैठ करके देखोगे तो इस डायरेक्शन में M V square by R यानी एल लगेगा बाहर की तरफ, जो कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होगा। हाँ या ना? बाहर की तरफ सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा भाई। अब एक बात देखो, इसके बाद एम जी का ये 53, तो ये वाला भी कितना 53 डिग्री के बराबर, और इसका इस डायरेक्शन में कितना कंपोनेंट, तो एम जी कॉस 53 डिग्री, और इसका इस डायरेक्शन में कंपोनेंट एम जी साइन 53 डिग्री, ठीक है भाई। एम जी कॉस 53 इधर के डायरेक्शन में एम जी साइन 53 डिग्री। चलो यार इस डायरेक्शन में हमें कुछ अब ये रेस्ट पे दिखेगा आप अपना, ठीक है। यहाँ से अगर देखें तो क्या लिखेंगे, टी ऊपर के डायरेक्शन में equals to M V square by L plus M G cos 53, T square equals T equals to M V square by L plus M G cos 53 degree, ठीक है भाई। एम की वैल्यू तो तीन के जी इंटू we square तो फोर का स्क्वायर सिक्सटीन एल की value one metre plus M की वैल्यू कितना? तो three into thirty into cos fifty three degree three by five कितना हो जाएगा? तो फोर्टी एट प्लस कितना हो जाएगा? एटीन किसके बराबर? सिक्सटी सिक्स न्यूटन। जिनके, जिन, जिनका सिक्सटी सिक्स न्यूटन आया वो सही है, जिनका नहीं आया, सर हमने सिर्फ़ कॉस कंपोनेंट क्यों लिया? देखो मैंने साइन भी तो लिया है यहाँ पे, लेकिन मैं बोल रहा हूँ कि हमें फोर्स कौन से डायरेक्शन में देखना है? इस डायरेक्शन में, इस वाले के अलोंग देखेंगे। यार एक बात बताओ, एक डायरेक्शन को एक बार ही डील कर पाएँगे ना? एक डायरेक्शन को तो एक ही बार डील करेंगे ना, ऊपर टेंशन टी, नीचे ये दोनों सारे फोर्सेज लग रहे हैं। क्लियर? हाँ या ना? क्या ये क्लियर हो गया? टेंशन टी ऊपर, नीचे ये दोनों फोर्स। चलो यार, अब इसके बाद हम लोग बात करें, एक छोटा सा सवाल है, जरा सोचना यहाँ पे। मान लो हमने ये एक पेंडुलम लिया, ये पेंडुलम लिया और यहाँ से ब्लॉक को रिलीज़ कर रहा है। मान लो मैं थीटा एंगल से ले जा करके इस स्मॉल एम मास को मैं रिलीज़ कर रहा हूँ, ठीक है। हमें रिलीज़ कर, जिस समय कर रहे हैं, ये हमारा जो बॉल है उसको हमने रिलीज़ किया है, जस्ट रिलीज़। तो इस टाइम पे at the time of releasing जो है, हमें टेंजेंशियल एक्सेलरेशन निकालना है और रेडियल एक्सेलरेशन दोनों की वैल्यू बतानी है। जिस समय हमने रिलीज़ किया उस समय हमें टेंजेंशियल एक्सेलरेशन और रेडियल एक्सेलरेशन की वैल्यू बतानी है। जिस समय हमने रिलीज़ किया, इसकी लेंथ मान लो एल के बराबर, इसकी लेंथ मान लो एल के बराबर, जिस समय हमने रिलीज़ किया उस समय टेंजेंशियल एक्सेलरेशन और रेडियल एक्सेलरेशन की वैल्यू बतानी है। थोड़ा सा बस एफबीडी बनाओ आप, कौन कौन सा फोर्स लग रहा है उसका एक बार एफबीडी बनाओ। एफबीडी बनाओगे, ठीक है, सर्कुलर पाथ तो चलो यार सभी को पता है कि कौन सा सर्कुलर पाथ होगा, ये वाला सर्कुलर पाथ होगा, ठीक है। यानी हमें एक तो हमें पता है कि जब भी अगर पार्टिकल सर्कुलर पाथ में मूव करेगा तो दो तरह का एक्सेलरेशन पॉसिबल है, एक सेंटर की तरफ जिसको हम रेडियल वाला बोलते हैं, रेडियल एक्सेलरेशन, और दूसरा एक टेंजेंट की तरफ। तो उन्हीं दोनों की वैल्यू बतानी है। बिल्कुल एक बार देखो, बस एफबीडी बनाना अपने को ध्यान रखना है। एफबीडी बनाओगे क्लियर हो जाएगा, नहीं बनाओगे एफबीडी समझ नहीं आएगा कि क्या पूछा गया है। पहले आप एफबीडी बनाओ और एक बार देखो, एक तो रेडियस सेंटर की तरफ और एक टेंजेंट की तरफ, यही दोनों एक्सेलरेशन पूछा गया है। तो आप देख लो कि कितना फोर्स लग रहा है इस डायरेक्शन में, कितना फोर्स इस डायरेक्शन में। जितना फोर्स लगेगा उस डिवाइडेड बाय मास करो, हो जाएगा आंसर। हाँ या ना?
काफी कम लोगों का आंसर आया है। कुछ नहीं, एक बार सोचो जरा, ए टी की वैल्यू और ए आर की वैल्यू, ए टी और ए आर की वैल्यू। चलो यार एक बार एफ बी डी बनाते हैं हम लोग, कुछ नहीं एक बार देखते हैं, बिल्कुल एफ बी डी बनाओ, कुछ ज्यादा नहीं, बड़ा सवाल है। यहाँ से देखो एम जी नीचे लगेगा, एक इधर की तरफ टेंशन टी लगेगा, ठीक है। और इसके दो कंपोनेंट, एम जी का दो कंपोनेंट हम निकाल सकते हैं, एक इधर की तरफ और एक इधर की तरफ। ये वाला एंगल कितना, थीटा, ये हमारा कौन सा होगा, एम जी कॉस थीटा, और ये कौन सा होगा हमारा, एम जी साइन थीटा के बराबर। ये हमारा एम जी साइन थीटा और ये हमारा कौन सा होगा, एम जी कॉस थीटा। क्या यहाँ तक एफ बी डी सभी को क्लियर? हाँ कि ना, पहले ये बताओ, इसमें किसी को कोई दिक्कत? M G sine theta, M G cos theta, यार कंपोनेंट ब्रेक कर रहा हूं मैं, ठीक है भाई। चलो यार अब एक बात देखो, इस डायरेक्शन में कोई अपने पास क्या कर, जब इसके ऊपर बैठ करके आप देखोगे, जस्ट इसी समय की बात हो रही है जिस समय हमने रिलीज किया है भाई, ठीक है, जस्ट उसी इंस्टेंट की बात हो रही है। अब एक बात सोचो, उस इंस्टेंट पे वेलोसिटी जीरो, हमने तो बॉल को रिलीज किया, जब हम बॉल को रिलीज करेंगे तो उसकी वेलोसिटी तो जीरो, हाँ कि ना? जिस समय हम बॉल को रिलीज करेंगे उस समय उसकी वेलोसिटी कितनी, जीरो। उस समय उसकी वेलोसिटी भाई जीरो, यानी क्या M V square by R लगेगा क्या, हाँ या ना ये बताओ भाई, क्या M V square by R लगेगा क्या, ये बताओ। M V square by R नहीं लगेगा, we zero, यानी रेडियल एक्सेलरेशन क्या होता है यार, एक बार देखो, रेडियल एक्सेलरेशन हमने पढ़ा था वी स्क्वायर बाई are के बराबर होता है। रेडियल एक्सेलरेशन किसके बराबर होता है, वी स्क्वायर बाई are के, हाँ कि ना ये बताओ। या रेडियस की तरफ, सेंटर की तरफ जो एक्सेलरेशन होता है वही रेडियल एक्सेलरेशन, और इसकी वैल्यू किसके बराबर, V square by R, V zero यानी रेडियल एक्सेलरेशन जीरो के बराबर, ठीक है भाई। अब एक बात देखो, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन की बात करें तो ए टी की वैल्यू किसके बराबर, तो देखो यार टेंजेंट के अलोंग कितना force, M G sine theta, tangent के अलोंग कितना force, M G sine theta, हाँ या ना। तो क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं कि F tangential upon mass equals to A T. F tangential कितना, तो M G sine theta upon कितना, स्मॉल एम। तो फाइनली ए टी की वैल्यू क्या आएगी, जी साइन थीटा। क्या समझ आया सभी को, हाँ कि ना?
ए टी की वैल्यू क्या आएगी? जी साइन थीटा के बराबर। हाँ या ना? क्लियर हुआ ये चीज़ पहले? कुछ नहीं किया हमने भाई। टेंजेंट के अलोंग फोर्स देखा, डिवाइड कर दिया मास से, बस हमारा काम हो गया। अच्छा एक बात बताओ, चलो इसी में एक और सवाल, टेंशन की वैल्यू क्या होगी? टेंशन की वैल्यू बता दो, टेंशन टी की वैल्यू बताओ, टेंशन टी, टेंशन टी की वैल्यू बताओ, टेंशन टी की वैल्यू <coughs> किसके बराबर? बिल्कुल, काफी लोगों ने सही आंसर दिया। देखो यार एक बात सोचो, इस डायरेक्शन में आपको ये कैसा दिखेगा? ये नीचे टूटता हुआ दिखेगा क्या? नहीं, ना तो ये ऊपर जाता हुआ दिखेगा ना ही नीचे जाता हुआ, ये बस इधर की तरफ एक्सेलरेशन है, यानी इस डायरेक्शन में ये रेस्ट पे दिखेगा। और जब रेस्ट पे दिखेगा तो मैं क्या लिखूँगा कि उस ब्लॉक बॉल के ऊपर अगर देखें, अगर उस बॉल के ऊपर देखें तो क्या आएगा? T minus M G sine theta equals to, उस पे कोई और फोर्स नहीं लग रहा है, कोई एक्सेलरेशन नहीं है, यानी जीरो, यानी T equals to M G sine theta के बराबर। हाँ या ना? T equals to किसके बराबर? एम जी साइन थीटा। क्या समझ आया सभी को? हाँ या ना? मैं ये बोल रहा हूं देखो कि इस बॉल के पास इस डायरेक्ट ना तो ये इधर की तरफ जा रहा है और ना ही नी-, नीचे की तरफ, यानी एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में जीरो है। अभी हमने निकाला भी है कि ए आर की value zero, A R zero हो गया। चलो तो देख लो भाई इस डायरेक्शन में फोर्स का इक्वेशन लिखो तो टी ऊपर के डायरेक्शन में लिया, एम जी साइन थीटा नीचे के डायरेक्शन में तो minus M G sine theta, acceleration zero, तो T equals to M G sine theta. क्या समझ आया सभी को? हाँ कि ना? क्या समझ आया सभी को? T equals to M G sine theta, sorry अच्छा अरे यार एम जी कॉस थीटा होगा ना, मैं भी क्या ही कर रहा हूँ यार। टी इक्वल्स टू कितना? एम जी कॉस थीटा। क्या ये क्लियर हुआ सभी को? हाँ या ना? क्लियर ये हुआ ये चीज? हाँ वो गलती से लिखा गया, मुझे समझ आया सभी को? ये बताओ भाई, सभी रिप्लाई करो, सभी को रिप्लाई करोगे तभी समझ आएगा कि हाँ यार एक्टिव रहना भाई अपने को। सभी को समझ आया? चलो यार, चलो अगला सवाल करते हैं इसी टाइप का, बिल्कुल ठीक है। अब ये स्ट्रिंग वाले सवाल तो हो जाएंगे, किसी क्या स्ट्रिंग वाले सवाल हो जाएंगे, theta equals to thirty seven, theta equals to fifty three, किसी और एंगल पे दे दें तो क्या हमें tension A T A R ये सब निकाल सकते हैं? हाँ या ना, पहले ये बताओ। किसी को कोई समस्या हो बोल देना बेटा कि हाँ सर ये वाला टाइप का सवाल और कराइए, नहीं समझ आएगा एक दो सवाल और करेंगे, लेकिन बिल्कुल ढंग से सीखना अपने को, ठीक है भाई। चलो यार हो जाएगा अब सभी से, हाँ कि ना?
चलो फिर देखते हैं अब यहाँ से अगर देखें अगला टाइप का सवाल। चलो भाई, मान लो अब एक बाउल के अंदर देखते हैं, ये हमारा एक बाउल है, मान लो ये एक बाउल हो गया, ये यहाँ से इस वाले ब्लॉक को एक रखा हुआ है, मान लो ब्लॉक का मास हमने ले लिया, ये एंगल कितना? 37 डिग्री मान लेते हैं, और ब्लॉक की वेलोसिटी इस समय ऊपर के डायरेक्शन में 4 मीटर पर सेकेंड है, कितनी? 4 मीटर पर सेकेंड, और मास ऑफ ब्लॉक दे रखा है 5 केजी। हमें नॉर्मल की वैल्यू बतानी है, ये नॉर्मल लगाएगा हाँ या ना? हमें नॉर्मल की वैल्यू बतानी है कि नॉर्मल कितना लगेगा, नॉर्मल की वैल्यू निकालो एक बार, बिल्कुल वैसा ही सवाल है सभी, एक बार नॉर्मल की वैल्यू बिल्कुल जैसा पहले बताया हुआ है वैसे ही एक बार करके देखो, कुछ एक्स्ट्रा नहीं करना है। जैसा वहाँ टेंशन होता था, यहाँ पे कौन आएगा? नॉर्मल। आर, आर की वैल्यू ले लो 2 मीटर, आर इक्वल्स टू ले लेते हैं 2 मीटर के बराबर, आर की वैल्यू हम लोग ले लेते हैं 2 मीटर। चलो देखते हैं फिर अब एक बार इसके बारे में कितने लोगों का आंसर आ गया। बिल्कुल एक एक हर कोई एक एक अपना जो भी आंसर आए, जो भी एक बार बताया करो कि हाँ क्या आंसर आया। हाँ महक बेटा, हर केस में जब रिलीज करेंगे तो ए आर जीरो होगा। अभी तो कुछ लोगों के आंसर आए हैं, बाकी लोग नहीं कर रहे हैं बेटा, रिप्लाई करो आप लोग। चलो यार देखते हैं हम एक बार, यार एक बार देखो, इसके ऊपर एक तो पहले नॉर्मल लगेगा, इसके ऊपर एक फोर्स कौन सा? नॉर्मल फोर्स लगेगा। ये रहा नॉर्मल फोर्स इधर के डायरेक्शन में, नीचे एक फोर्स कौन सा लगेगा? एम जी। और यार ये सर्कुलर पाथ कुछ ये वाला है, तो सेंटर तो ये है, तो सेंटर की तरफ एक एक्सेलरेशन होगा, तो उसके अपोजिट डायरेक्शन में एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा जो कि M V square by R के बराबर। क्या यहाँ तक सभी को क्लियर? हाँ या ना ये बताओ। ऊपर के डायरेक्शन में नॉर्मल, इधर के डायरेक्शन में M V square by R, नीचे के डायरेक्शन में एम जी। जो काम वहाँ करते थे वही काम अपने को यहाँ भी करना है। चलो इसका एक काम करते हैं, इसका हम लोग इधर की तरफ ले आते हैं कंपोनेंट, एक कंपोनेंट इधर की तरफ, इस एम जी का। एम जी का एंगल इसके साथ दिया हुआ है, तो कौन सा एम जी कॉस 37 और इधर के डायरेक्शन में एम जी साइन 37, यही आएगा। चलो यार इस डायरेक्शन में इसका कोई एक्सेलरेशन नहीं। अब तो हम इसी के ऊपर बैठ के देख रहे हैं। जब इसी के ऊपर बैठ के देखोगे तो ये आपको रेस्ट पे दिखेगा। तो जब रेस्ट पे दिखेगा तो चलो यार, ऊपर के डायरेक्शन में नॉर्मल, नीचे के डायरेक्शन में M V square by R और इधर के डायरेक्शन में minus M G cos thirty seven degree equals to किसके बराबर? कोई एक्सेलरेशन नहीं, कितना? ज़ीरो। यानी एन इक्वल्स टू किसके बराबर? तो M V square by R plus M G cos thirty seven degree plus M G cos thirty seven degree. क्या ये क्लियर हुआ? आओ चलो वैल्यू पुट कर लेते हैं। वैल्यू पुट करेंगे, मास की वैल्यू पाँच, वी की वैल्यू चार यानी सोलह, आर की वैल्यू दो, plus five into ten into cos thirty seven four by five, यानी ये कितना आएगा? तो ये आएगा फोर्टी और प्लस ये भी फोर्टी, यानी कितना आएगा? एटी न्यूटन। क्या आप एक बात बताओ, क्या ऐसे सवाल हो जाएँगे? मान लो अपन ने ये चीज दिया, एक सवाल और कर लेते हैं, थोड़ा ये बाउल को उल्टा कर लेते हैं, ठीक है, एक सवाल और कर लेते हैं, बाउल को थोड़ा उल्टा कर लेते हैं। सवाल का करने का तरीका समझ आया? हाँ कि ना, पहले ये बताओ, सवाल करने का तरीका समझ आया? कुछ नहीं करना है, ब्लॉक के ऊपर बैठ जाओ, जो भी एक सेंट्रीफ्यूगल लगा दो, बाकी सारा एफबीडी बनाना तो हमने एनएलएम में अच्छे से सीख ही रखा है। सभी का रिप्लाई आना चाहिए, सभी एकदम एक्टिव रहो बेटा, एक्टिव रहोगे तभी समझ आएगा, नहीं तो बस चुपचाप बैठे रह जाओगे। चलो यार देखते हैं यहाँ पे अगला सवाल। मान लो कुछ इस तरीके का, ये अपने पास एक हेमिस्फेरिकल बाउल है, इसका रेडियस are equals to मान लो मैंने बोला वन मीटर, ठीक है। जब ये यहाँ पे मूव कर रहा है उस समय इसकी वेलोसिटी इधर की तरफ, ठीक है, ये एक एम मास का ब्लॉक है, एम की वैल्यू मान लो मैंने ले लिया दो केजी के बराबर, वेलोसिटी मान लो मैंने क्या लिया, तो वेलोसिटी जो ले लिया मैंने मान लो ले लिया कितना, फोर मीटर पर सेकेंड के बराबर, फोर या ऐसे ले लो टू मीटर पर सेकेंड मैंने ले लिया, ठीक है। दो केजी का ब्लॉक है, इसको ले लेता हूँ मैं, एक काम करता हूँ दस केजी ले लो भाई, दस केजी का ब्लॉक है, ये एंगल कितना, थर्टी सेवन डिग्री के बराबर। चलो यार नॉर्मल की वैल्यू निकालो, बिल्कुल सेम टाइप का सवाल, सभी का आंसर इसमें आना चाहिए। जैसा पहले उल्टा बाउल रखा था, अब थोड़ा सा उसको ही ये इस तरह से रख दिया, पिछले का जस्ट उल्टा है, कुछ एक दो फोर्स होगा जो अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा, बाकी सारा सेम, कुछ नहीं। फोर्स का कंपोनेंट, इसके ऊपर बैठो, एफबीडी बनाओ वहाँ से, फिर देखो कितना आ रहा है भाई।
बिल्कुल कुछ नहीं करना है, एफबीडी बनाना अपने को, और कुछ नहीं करना इसमें। इसमें कुछ नहीं करना। रेडियस वन मीटर दिया हुआ है, दस केजी का ब्लॉक है, कितना आ रहा है नॉर्मल? 120, नॉर्मल 120 आ रहा है। मुझे नहीं लगता इतना भी नहीं आएगा यार नॉर्मल, तो नॉर्मल इतना भी ज़्यादा नहीं आएगा यार, 120 आ रहा है। किसी ने तो 40 लिखा भाई, चलो कोई नहीं, एक बार बिल्कुल एफबीडी बनाओ, इसके ऊपर बैठो, सेंट्रीफ्यूगल लगाओ, बस वही करना और कुछ नहीं। सवाल बिल्कुल सेम है, पिछले जैसा सवाल है, बाउल को बस उल्टा किया हुआ है, बाउल को कुछ नहीं, मैं बस मैंने उल्टा कर दिया है, बाउल को बस मैंने उल्टा कर, 120 आ रहा है, देख लेते हैं, नॉर्मल की वैल्यू ही निकाल रहे हो ना, 120। तुम लोगों ने नॉर्मल किधर लिया है, नीच, नीचे लिया है कि ऊपर लिया है? नॉर्मल किधर लिया है, नीचे या ऊपर? ऊपर लिया है आपने, फिर भी ये आ रहा है। देखते देखते हैं, कोई दिक्कत नहीं। आप मतलब यार मुझे नहीं लगता 120 आना चाहिए, ठीक है, जहाँ तक मुझे उम्मीद है, बाकी अभी कुछ बोल नहीं सकते। हाँ वो 120 तो मुझे भी गलत ही लग रहा है, अब बहुत लोगों का आंसर 40 आ रहा है। हाँ बिल्कुल महक, तुमने सही बोला है, आप लोगों ने M V square by R नीचे ले लिया होगा। हाँ बहुत बढ़िया। ओ भाई सेंटर की तरफ ये हुआ तो इसके बाहर लगेगा ना, कैसे मतलब गंवारों जैसे बातें करते हो ना तुम लोग यार। M V square by R इधर मतलब ये सेंटर की तरफ एक्सेलरेशन होगा, इसके ऊपर बैठ के देखोगे तो ऊपर जाएगा ना सेंट्रीफ्यूगल। सेंट्रीफ्यूगल किधर आएगा, ऊपर की तरफ। कैसे कर रहे हो यार तुम लोग? <coughs> सेंट्रीफ्यूगल किधर की तरफ आएगा, ऊपर के डायरेक्शन में। चलो यार देखते हैं आप एक बार कर दें, चलो कोई दिक्कत नहीं। यहाँ से देखो एक तो नीचे एमजी लगेगा, चलो भाई सही बात है। ये कांटेक्ट सरफेस ये रहा, इससे दूर नॉर्मल इधर के डायरेक्शन में, और यार ये सेंटर की तरफ एक एक्सेलरेशन होगा तो इसके अपोजिट डायरेक्शन में, जब आप इसके ऊपर बैठोगे तो इसके अपोजिट डायरेक्शन में यानी M V square by R बाहर की तरफ लगेगा। क्या ये समझ आया पहले आपको, हाँ कि ना?
एम we square चूँकि यार एक बात देखो सर्कल ऐसे हो रहा है तो सेंटर की तरफ़ अगर एक्सेलरेशन होगा रेडियल तो बाहर की तरफ़ सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स किधर लगेगा? बाहर की तरफ़। तो बाहर की तरफ़ लगेगा। चलो यार, अब एक काम करते हैं, इस mg का कंपोनेंट निकाल लेते हैं। इधर की तरफ़, ये 37 तो ये भी कितना? 37 mg का इधर कंपोनेंट कितना? Mg cos 37 और इधर कितना? Mg sin 37 इधर कितना लगेगा? तो mg sin 37 के बराबर। ठीक है भाई, यहाँ तक क्लियर पहले ये बताओ, जो मैंने एफबीडी बनाया, क्या उसमें वो सारा क्लियर है? हाँ कि ना? जो फ्री यार देखो यार फ्री बॉडी डायग्राम बनाने सही से आया सवाल, कुछ नहीं कर रहे हैं अपन, बस उसके ऊपर बैठ के बस एफबीडी बना रहे हैं। ठीक है भाई? फोर्टी आएगा, बहुत मतलब पूरी उम्मीद है क्या? चलो इधर देखते हैं। M G cos thirty seven अब तो ये रेस्ट पे दिख रहा है तो नेट फोर्स ज़ीरो तो M G cos thirty seven degree minus ये वाला N minus M V square by R और इक्वल्स टू ज़ीरो क्योंकि अब वो रेस्ट पे दिख रहा है। तो क्या लिखेंगे? तो नॉर्मल एन की वैल्यू तो इसको उस साइड ले जाते हैं, बाकी सॉल्व कर लो। M G cos thirty seven degree minus M V square upon कितना? आर के बराबर। M G cos thirty seven कितना? तो चलो यार, दस के जी का ब्लॉक है, hundred cos thirty seven four by five minus mass किसके बराबर? दस के जी इंटू we square कितना? फोर अपॉन रेडियस वन, यानी ये किसके बराबर? Eighty minus forty forty newton. सही में फोर्टी न्यूटन ही सही आंसर होगा। क्या ये सभी को क्लियर हुआ पहले? ये बताओ, समझ आया सभी को? हाँ कि ना? क्या समझ आया सभी को? जिसको भी जो भी डाउट हो बेटा पूछ लिया करो आप लोग, ठीक है? कोई भी समस्या हो पूछोगे तभी समझ आएगा, नहीं पूछोगे चुपचाप बैठे रहोगे फिर पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा, पता ही नहीं पड़ेगा कहाँ समझ आया था कहाँ नहीं आया था, वो छोड़ दोगे लास्ट में जाके। बिल्कुल बेहिचक पूछना है सर ये वाला बता दो, नहीं समझ आया अपने को। चलो यार अब आगे बढ़े, आगे बढ़े अपन। चलो यार ठीक है, देखते हैं। अब एक बात देखो यार, ब्रेकर वगैरह देखे हो क्या आप लोग? जैसे रोड पे जाते होगे कभी एकदम से ब्रेकर मिला है आप लोग को? एकदम से ऐसा हुआ होगा, एकदम आंधी तूफान की स्पीड से जा रहे हो, जैसे ही आपने ब्रेकर देखा, आपने क्या किया, ब्रेकर देखते ही आपने अपनी स्पीड कम कर ली, कर लेते हो? हाँ या ना?
कुछ दिलेर लोग होंगे जो वहाँ भी अपनी स्पीड तेज ही रखेंगे। ज़्यादा जो दिलेर होंगे, पास से देखा है, ज़्यादा दिलेरी दिखाओगे वहाँ पे, <clears throat> देखते हैं क्या समस्या होती है। आखिर ब्रेकर जो होता है, वो हमेशा ऐसा ही क्यों बनाया जाता है, वो चीज़ देख लेते हैं। ब्रेकर हमेशा ऐसा ही क्यों बनाते हैं, वो देखते हैं। मान के चलते हैं, दूसरा वाला केस भी देख लेते हैं कि दोनों में क्या फ़र्क होता है, ठीक है? तो चलो यार, मान लो ये अपने समझने के लिए थोड़ा सा ब्रेकर का ये बना रहे हैं अपन ज़्यादा, इस तरीके का ब्रेकर है, ठीक है? एक कार या एक कोई भी बाइक जो भी है इसके ऊपर यहाँ पे चढ़ रहा है, ठीक है? मान लो ये कितनी वेलोसिटी से जा रहा है? वी से, ठीक है? इसका रेडियस कितना? आर इसका रेडियस किसके बराबर है? आर के बराबर। ये जो सर्कुलर पार्ट है ना, इसका रेडियस किसके बराबर है भाई? आर के बराबर, ठीक है? ये कार या बाइक जो भी ले लो, उसका मास हमने कितना ले लिया? स्मॉल एम, ठीक है भाई? चलो यार एफबीडी बनाते हैं इसका। इसका एफबीडी बनाया तो एक बार देखो क्या इसके ऊपर एक नॉर्मल ऊपर के डायरेक्शन में और एक नीचे लगेगा एमजी और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बताओ, ऊपर की नीचे? सेंट्रीफ्यूगल फोर्स ऊपर की नीचे? इसका ये सेंटर इधर की तरफ़, एक्सेलरेशन इधर, यानी सेंट्रीफ्यूगल ऊपर की तरफ़, यानी कितना एम we square upon कितना आर, किधर के डायरेक्शन में? ऊपर के डायरेक्शन में, हाँ कि ना? सेंट्रीफ्यूगल किधर? ऊपर के डायरेक्शन में। ये आपको अब रेस्ट पे दिखेगा क्योंकि आप इसके ऊपर बैठे हुए हो, हाँ या ना? ये बताओ, ये आपको किस पे दिखेगा? रेस्ट पे। तो चलो यार शुरू करते हैं इसमें। इस वाले में अगर देखे तो ऊपर कौन सा लग रहा है? M V square by R plus N equals to M G, यानी एन इक्वल्स टू किसके बराबर? M G minus M V square by R. क्या ये इक्वेशन यहाँ तक सभी को समझ आया? हाँ कि ना? जो नॉर्मल एन की वैल्यू है वो किसके बराबर? M G minus M V square upon R के बराबर। क्या यहाँ तक सभी को क्लियर? किसी को समस्या हो पूछ लेना बेटा कि हाँ ये चीज समझ नहीं आई, ठीक है भाई। चलो यार दूसरा केस देखते हैं कि मान लो अगर जो हमारा जो ब्रेकर है वो अगर कुछ ऐसा हो जाए, अगर ब्रेकर ऐसा हो जाए इस केस में अब देखते हैं अब क्या होता है, ठीक है भाई। एम मास की कार है और इसका रेडियस कितना है, कैपिटल आर के बराबर, और ये कार कितने से जा रहा है, we velocity से। आओ चलो एफबीडी बनाते हैं भाई। सर ये तो इंडिया का सड़क है, हाँ तो इंडिया में रह रहे हैं तो उसी के सड़क के बारे में पढ़ेंगे ना। चलो यार यहाँ देखो, इस पे एक तो नीचे एमजी लगेगा, नॉर्मल किधर लगेगा ये बताओ भाई। एमजी किधर लगेगा, नीचे। नॉर्मल किधर, ऊपर की नीचे? नॉर्मल किधर, ऊपर। यार भाई कांटेक्ट सरफेस है, इससे तो दूर ही लगेगा नॉर्मल। और सेंट्रीफ्यूगल किधर लगेगा, ऊपर की नीचे? सेंट्रीफ्यूगल ऊपर की नीचे? सेंट्रीफ्यूगल किधर लगेगा, ऊपर या नीचे? चलो भैया अच्छी बात है यार, सेंटर ऊपर की तरफ है यानी नीचे की तरफ लगेगा। कौन सा, M V square by R के बराबर, हाँ या ना? सेंट्रीफ्यूगल किधर लगेगा, नीचे के डायरेक्शन में, M V square by R. क्या अब आपको ये रेस्ट पे दिखेगा? क्यों? क्योंकि ये आप इसके ऊपर बैठ के देख रहे हो। तो मैं क्या लिखूंगा, ऊपर नॉर्मल, नीचे M G minus M V square by R equals to zero, हाँ कि ना? क्योंकि यार रेस्ट पे दिख रहा है ना। तो एक बात बताओ, नॉर्मल एन की वैल्यू किसके बराबर, M G plus M V square by R, यही आता है। एक बात बताओ, जो ब्रेकर हम बनाते हैं उसमें वो बनाने का हमारा मोटिव क्या होता है कि अगर कोई आदमी अगर तेजी से जाए तो वो उछल जाए, हाँ कि ना? स्पीड कम करना, बिल्कुल। अगर मान लो तेजी से जाए तो वो उछल जाए, गिर जाए, ताकि एक खुद की जान बचाने के डर से एक आदमी जो है वो जानबूझ के धीरे जाए, यही होता है हमारा मोटिव, हाँ या ना? ब्रेकर हम वही बनाते हैं जहां हम चाहते हैं कि स्पीड कम स्पीड से लोग जाए, ठीक है। तो अब एक बात सोचो, अगर हम चाहते हैं कि वो आदमी अगर ज्यादा स्पीड से जाए तो उड़ जाए, तो उसके लिए क्या नॉर्मल जीरो होना चाहिए, हाँ कि ना? अगर हम ये चाहते हैं कि एक आदमी ज्यादा स्पीड से जाए तो उड़ जाए, तो क्या उसके लिए नॉर्मल जीरो है, यानी कांटेक्ट छूट जाएगा भाई। जैसे ही कांटेक्ट छूटेगा तभी तो नॉर्म उड़ेगा वो, और तभी हमारा क्या होगा, नॉर्मल जीरो, हाँ या ना? तभी हमारा क्या होगा, नॉर्मल जीरो होगा। नॉर्मल जीरो किस केस में पॉसिबल है? मतलब हमारा मेन एम है नॉर्मल जीरो करना। नॉर्मल जीरो हुआ, आदमी ऊपर उठेगा, ज्यादा तेजी से जाते हुए ऊपर उठ जाएगा, ऊपर उठेगा तो फिर क्या होगा, वो आराम से सोचेगा कि नहीं यार अगर सही सलामत क्रॉस करना है तो धीरे जाए। कौन से केस में नॉर्मल जीरो पॉसिबल है, फर्स्ट या सेकंड? <coughs> कौन से केस में नॉर्मल जीरो पॉसिबल है?
केस टू रिपीट कर दें। यहाँ से देखो एम मास का ब्लॉक था, ये रेडियस are का एक, ये इस तरह का गड्ढा टाइप का है। नहीं, उड़ेगा ही नहीं, वो सवाल ही नहीं है। यहाँ से देखो नीचे एक एम जी लगेगा, ऊपर नॉर्मल, और ये सेंट्रीपिटल फोर्स ऊपर लगेगा तो सेंट्रीफ्यूगल नीचे की तरफ M V square by R. क्या क्या लगेगा? ऊपर normal minus M G minus M V square by R equal to zero, N की वैल्यू ये आ गई। यहाँ से एक बात देखो, नॉर्मल जीरो होने के लिए बेटा यहाँ से देखो इसमें से कुछ सब्ट्रैक्ट होगा, जैसे जैसे वेलोसिटी बढ़ा हो, बड़ा होगा, इंक्रीज होगी जैसे जैसे वेलोसिटी, तो एक समय आएगा कि जब एम जी जो हो जाए वो M V square by R के बराबर हो जाए, और उस केस में हमारा नॉर्मल जीरो होगा। हाँ या ना? भाई इस केस में तो ऐड हो रहा है, सेकंड केस में तो ऐड हो रहा है, कहाँ से नॉर्मल जीरो हो जाएगा? एक बात बताओ, उड़ेगा तो नॉर्मल जीरो, उड़ने के लिए नॉर्मल जीरो, और एम जी और M V square by R दोनों पॉजिटिव, क्या नेगेटिव हो सकता है इसमें? कुछ नहीं, we square positive, तो ये पूरा जब पॉजिटिव है और ऐड हो रहा है तो यहाँ नॉर्मल जीरो पॉसिबल नहीं है। क्या ये चीज समझ आया आपको? हाँ कि ना? यहाँ इस केस में नॉर्मल जीरो पॉसिबल नहीं है, नॉर्मल जो है वो जीरो पॉसिबल हो ही नहीं सकता है, और अगर जीरो पॉसिबल नहीं होगा इसमें वो आदमी ऊपर उठेगा ही नहीं, चाहे वो कितना भी तेज जाए। लेकिन इस केस में नॉर्मल, इस केस में नॉर्मल जीरो होगा, तो इस केस में उड़ने के चांसेस ज्यादा है, गिरने के चांसेस ज्यादा है, तो इसीलिए हम ब्रेकर ऐसा लगाते हैं। समझ आया पहले, हाँ कि ना? चलो एक और चीज बताता हूँ, एक और फैक्ट इससे रिलेटेड मैं बताता हूँ कि जरा एक बात देखो, जब वो आदमी सीधे रास्ते पे जा रहा था, मतलब फ्लैट वाले पे, अगर वो आदमी सपोज इस कार के अंदर ही बैठा हुआ है, उस केस में सपोज ये भले we velocity से जा रहा था, इस केस में नॉर्मल कितना, पहले ये बताओ। जब वो आदमी फ्लैट रास्ते पे जा रहा था तो नॉर्मल कितना, तो नॉर्मल किसके बराबर, एमजी के बराबर। लेकिन जैसे ही सडनली वो गड्ढे में आया, उस क्या नॉर्मल बढ़ गया? जैसे ही वो गड्ढे में आया क्या नॉर्मल बढ़ गया, ग्रेटर देन एमजी, हाँ कि ना?
जैसे ही वो गड्ढे में गिरता है, आता है तो नॉर्मल ग्रेटर देन एमजी। और एक बात सोचो, नॉर्मल जैसे ही ग्रेटर देन एमजी हुआ तो हमारे ऊपर फोर्स एक ऊपर के डायरेक्शन में लगता है, हाँ कि ना? हमारे ऊपर जैसे मान लो हम कार में बैठे हुए आराम से, यहाँ पे अचानक से क्या होता है कि नॉर्मल बढ़ा, तो नॉर्मल बढ़ जाता है, इसीलिए क्या होता है हम थोड़ा सा ऊपर फिका जाते हैं या हमें ऊपर के डायरेक्शन में एक झटका लगता है। समझ आया पहले उसका रीजन, हाँ या ना? जैसे ही अगर मान लो हमारे ऊपर, हम तो पहले आराम से बाइक के ऊपर बैठे हुए थे, नॉर्मल हम पे एमजी लग रहा था, जैसे ही ये गड्ढे में गिरे हमारे ऊपर बाइक के ऊपर नॉर्मल बढ़ा थोड़ा, तो ये क्या होगा उस केस में, समझ आए चीज? तो हम उसके ऊपर जो बैठे रहते तो हमें थोड़ा सा फोर्स जर्क जो महसूस होता है वो उसी कारण से। क्या इससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ, हाँ या ना? चलो अब अब जो आने वाला पार्ट है ना वो ध्यान से समझना, क्योंकि उसमें जो है बेटा थोड़ा आपका फ्रिक्शन इंक्लूड होगा। अभी तक सर्कुलर मोशन में हमारा फ्रिक्शन इंक्लूड नहीं हुआ है, अब जो है वो फ्रिक्शन इंक्लूड होगा और उसमें फ्रिक्शन के डायरेक्शन में हमें प्रॉब्लम आ सकती है अगर हम ठीक से नहीं समझे तो। फ्रिक्शन के डायरेक्शन में प्रॉब्लम आ सकती है अगर हम ठीक से नहीं समझे तो। ठीक है भाई, तो चलो यार देखो यहाँ से अब देखते हैं हम लोग, बिल्कुल अब ध्यान से देखना। अब यहाँ पे ट्रायंगुलर ब्रेकर बनाने के लिए बना तो सकते हो, लेकिन अब वहां पे उसमें दिक्कत ये आएगा, ट्रायंगुलर ब्रेकर में मान लो तुमने ऐसा ब्रेकर बना दिया ये इस तरह का, तो पहले आदमी पहले चढ़ेगा फिर उतरेगा, तो ये क्या ही चल रहा है भाई। हाँ टायर वगैरह जैसे मान लो ये कोने पे लगेगा तो फिर उसमें भी तो वो सब दिक्कत है भाई। आदमी चलते चलते अपना पैर रखा, पता चला वो जमीन के अंदर, ये अपना पैर, ये रोड जो है उसके पैर के अंदर। चलो यार देखते हैं अब इसके बाद नेक्स्ट अब हम लोग देखते हैं। अब एक बार देखो यार सर्कुलर मोशन जो अब जो आएगा ना उसमें हमारा थोड़ा सा फ्रिक्शन का की जरूरत पड़ेगी। बाकी फ्रिक्शन का डायरेक्शन सोचने का तरीका मैं बताऊंगा एक बार। देखो जैसे मान लो हम ये सारा काम जो है वो टेबल के ऊपर हो रहा है, जैसे एक टेबल है और इसके ऊपर एक ब्लॉक रखा हुआ है, हम ऊपर से देख रहे हैं। जो मैं डायग्राम बना रहा हूँ ये आपका टॉप व्यू है, ध्यान रखना। ये हमारा कौन सा टॉप व्यू है। इस टॉप व्यू पे देखो यार, ये हमारा एक सर्कुलर टेबल है, ठीक है, ये सर्कुलर टेबल है। आपसे ही पूछूंगा डायरेक्शन किधर होना चाहिए, आप पहले सोचना फिर उसके बाद बताना। जैसे मान लो अब ये टेबल जो है रफ है और कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कितना है, म्यू। यहाँ सेंटर से हमने क्या किया, एल लेंथ का एक रस्सी बांध दिया और इस एम मास के ब्लॉक को इधर की तरफ एक we not velocity they the. M मास के ब्लॉक को कितनी वेलोसिटी दे दी, we not velocity दे दिया हमने। एल लेंथ का स्ट्रिंग है और we not velocity इस डायरेक्शन में दे दिया, ठीक है भाई। अब एक बात बताना अपने को कि वो टाइम बताना है, टाइम बताना है जब ब्लॉक रुक जाएगा, when block will stop, block will stop. अब एक बार देखो, फिर से हमें फ्रिक्शन के हिसाब से सोचना होगा। फ्रिक्शन के हिसाब से सोचेंगे तब जाके हम इस सवाल में फ्रिक्शन का डायरेक्शन फाइंड कर पाएँगे। अब एक बात देखो यार, पहले सवाल समझ आया सभी को, हाँ या ना ये बताओ। सवाल समझ आया सभी को? पहले एक टेबल है, टेबल के ऊपर ये रफ टेबल है, स्ट्रिंग से एक ब्लॉक बाँध रखा हमने, वो ऐसे we not velocity दे दी, ये ऐसे पूरा सर्कुलेट सर्कुलर पाथ पे मूव कर रहा है, कितनी देर में रुकेगा? ये तो पता है रुकेगा, हाँ या ना? ये तो पता होगा ना कि यार रुकेगा ब्लॉक, ये तो कंफर्म है। तो चलो यार अब देखते हैं अब इसके बारे में। We not velocity निकालनी है जब वो रुकेगा, तो देखो फ्रिक्शन क्या चाहेगा, एक बात सोचो, क्या वो फ्रिक्शन टेबल को रोटेट करा पाएगा? क्या वो फ्रिक्शन टेबल को रोटेट करा पाएगा? हाँ या ना, पहले ये बताओ। ऐसे ही सोचने का तरीका बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए बेटा। टेबल जो है, टेबल को फ्रिक्शन रोटेट करा पाएगा क्या? नहीं। क्या फ्रिक्शन क्या चाहता है कि स्लिपिंग नहीं हो, हाँ या ना? टेबल यहाँ से देखो भाई, फ्रिक्शन ये क्या चाहेगा, सॉरी हाँ फ्रिक्शन क्या चाहेगा कि स्लिपिंग नहीं हो, तो ये क्या करेगा फिर? ये इसके मोशन को अपोज करेगा कि सपोर्ट करेगा? बताओ, इसके मोशन को अपोज करेगा कि सपोर्ट करेगा? तुमने क्या किया, यहाँ एक स्ट्रिंग से बाँध के ऐसे ब्लॉक तुम ऐसे रोटेट करा रहे हो, टेबल बेचारा स्लिप हो नहीं रहा, टेबल साथ में मूव कर नहीं रहा। फ्रिक्शन ये चाहता है कि ये इनके भी स्लिपिंग ना हो, और वो इतना है नहीं कि टेबल को ही रोटेट करा दे, तो क्या करेगा ये? एक बात बताओ, इस ब्लॉक के ऊपर किस डायरेक्शन में फ्रिक्शन लगेगा? एक, दो, तीन, चार, कौन से डायरेक्शन में, ये बताओ जरा सोचो। जब तक थोड़ा सा बिल्कुल एकदम आराम से सोचोगे तभी आएगा समझ में। कौन से डायरेक्शन में लगना चाहिए फ्रिक्शन? फ्रिक्शन के हिसाब से सोचना है अपने को, तब समझ आएगा भाई। देखो मैं क्या बोल रहा हूँ कि ये टेबल रखा हुआ है, ये एक तरह से टॉप व्यू है भाई, टॉप व्यू है, टेबल ऐसे है, इसके ऊपर ब्लॉक रखा, हम ऐसे देख रहे हैं। तो अब एक बार देखो हमने क्या किया, स्ट्रिंग से बाँध दिया ब्लॉक को और इसको we not velocity दे दिया। फ्रिक्शन चाहता है कि इनके बीच स्लिपिंग ना हो, वो ब्लॉक को सॉरी टेबल को वो रोटेट नहीं करा सकता। तो ये क्या चाहेगा कि ये ब्लॉक रुक जाए, तो ब्लॉक रुक जाए और तो ये we not से जा रहा है तो स्लिपिंग हो रही है, तो किधर लगेगा फिर? पीछे के डायरेक्शन में, हाँ कि ना ये बताओ भाई।
क्या आपका दिमाग भी अब यही बोल रहा है? बहुत लोगों ने पीछे के डायरेक्शन बोला भी था फोर, कुछ लोगों ने बस बोला था एक और तीन। यार वो तो जब ये चाहा था, फ्रिक्शन जब चाहेगा कि ये सर्कुलर पाथ पे मूव करे तब ना सेंटर की तरफ लगेगा। यहाँ तो फ्रिक्शन चाहता है कि ये ब्लॉक रुक जाए, तो जब फ्रिक्शन चाहता है कि ब्लॉक रुक जाए तो ब्लॉक पे किधर लगेगा? उसकी वेलोसिटी के पीछे। हाँ या ना? पहले डायरेक्शन समझ आया, पहले ये बताओ, तभी उसके आगे का तो फिर सवाल कुछ है नहीं, उसके आगे तो फिर कुछ सवाल है नहीं। ये बताओ भाई, क्या ये सवाल समझ आया आपको? हाँ कि ना? डायरेक्शन पहले समझ आया आपको कि नहीं? डायरेक्शन क्लियर होना चाहिए, डायरेक्शन क्लियर होगा तभी कुछ हो पाएगा कि हाँ फ्रिक्शन का डायरेक्शन किधर की तरफ है। क्या ये चीज क्लियर हुआ? चलो यार अब एक बात करते हैं कि a equals to हमने क्या लिखा, तो a equals to minus of mu into g लिख दे, हाँ या ना? रिटार्डेशन है। A equals to minus of mu into g, और a को मैं क्या लिखता हूं फिर dv by D T. हाँ एक और चीज समझ लो, a equals to mu into g कैसे आया, कुछ लोगों को वो भी दिक्कत हो रही, कोई दिक्कत नहीं। फ्रिक्शन F की वैल्यू किसके बराबर, म्यू एम जी, हाँ या ना? फ्रिक्शन F की वैल्यू किसके बराबर, म्यू। अरे यार एक टेबल पे रखा हुआ है, एक ब्लॉक रखा हुआ है, अगर ये स्लिप कर रहा है तो पीछे के डायरेक्शन में फ्रिक्शन लग रहा है, कितना लगेगा, म्यू एम जी। तो म्यू एम जी फ्रिक्शन हो गया तो उसके कारण एक्सेलरेशन कितना, एफ बाई एम के बराबर, यानी ए इक्वल्स टू किसके बराबर, minus of mu into g, और dv by D T equals to क्या लिखेंगे, minus of mu into g. क्या ये समझ आया आपको, हाँ कि ना? चलो अब यहाँ से देख लो, dv equals to क्या लिखेंगे, minus of mu into g into d t, mu constant, g भी कांस्टेंट। क्या नहीं समझ आया ये बताओ। dv by d t, a equals to, मैं बोल रहा हूं कि ये स्लिप कर रहा है, ये ब्लॉक है, ये ऐसे जा रहा है, स्लिप कर रहा है इसके ऊपर, तो पीछे फ्रिक्शन लगेगा, स्लिप होता है तो, तो स्लिपिंग जो होगी तो उसके अपोजिट डायरेक्शन में, तो म्यू इन फ्रिक्शन फोर्स पीछे कितना लगेगा, तो म्यू एम जी, तो एक्सेलरेशन जो रिटार्डेशन आएगा वो कितना, तो म्यू इंटू जी के बराबर, और वही रिटार्डेशन है तो ए इक्वल्स टू क्या लिखा मैंने, माइनस म्यू इंटू जी। यहाँ से t जब जीरो है, जब हमने इसको एक वेलोसिटी दी तो वो t equals to zero पे, तो वेलोसिटी कितनी, v naught. t equals to किसी t time पे देखे तो वेलोसिटी कितनी, जीरो। क्यों? क्योंकि हमें वो टाइम निकालना है जब ये रुक जाएगा। तो यहाँ से देखो फिर क्या आएगा, dv का इंटीग्रेशन v v naught से लेके zero equals to minus of mu into g d t का इंटीग्रेशन t और एक बार t और ज़ीरो पुट करोगे, यही आएगा। Minus of v naught equals to minus of mu into g into t यानी फाइनली t equals to किसके बराबर? V naught upon mu into g के बराबर। क्या ये समझ आया सभी को? हाँ कि ना? जो टाइम जब वो रुकेगा वो कितना आया? We not upon जी के बराबर। किस टाइम पे रुकेगा वो? तो we not upon जी के बराबर। माइनस we not कैसे? एक बार देखो ना, एक बार पहले ज़ीरो पुट करोगे, एक बार ज़ीरो पुट करोगे और माइनस एक बार we not put करोगे तो माइनस we not तो ज़ीरो माइनस we not कितना आएगा? माइनस we not ही तो आएगा। ये समझ आया सभी को, क्लियर हुआ? मैंने क्या किया? ये स्लिप हो रहा है, फ्रिक्शन क्या चाहता है कि टेबल तो रुक, टेबल को रोटेट करा नहीं सकता तो इसको रोकना चाहेगा तो रोकने के लिए फ्रिक्शन नीचे के डायरेक्शन मतलब पीछे के डायरेक्शन में तो बस फिर इसको ऐसे। अब एक सवाल मैं दे रहा हूँ बेटा आप लोग को, ठीक है? सवाल वो लिख लो और एक बार ध्यान रखना, सवाल को बिल्कुल ध्यान से सोच के आना एक बार। नहीं हो कोई दिक्कत नहीं है, सवाल सोच के आना ज़रूर, उससे मैं बताऊँगा तो थोड़ा और ज़्यादा क्लैरिटी आ जाएगी। तो बस सवाल सोच के आना है आपको, ठीक है? कि ये टेबल है, अब हमने टेबल ही रोटेट करा दिया, टेबल रोटेट करा दिया ओमेगा से, और ये ओमेगा कांस्टेंट है, मतलब कोई एक पर्टिकुलर वैल्यू दे रहे हैं, ठीक है? अब इसके ऊपर एक ब्लॉक रखा हुआ है, इसके ऊपर एक ब्लॉक रखा हुआ है, ये मान लो स्ट्रिंग से बाँध रखा अपन, ठीक है? ये हमने क्या किया है कि एक ब्लॉक को ही रखा है बस, स्ट्रिंग से बांधा वगैरह नहीं है, ये ब्लॉक को रखा है, जिसका मास कितना है? स्मॉल एम। हमें ये कितने डिस्टेंस पे? आर डिस्टेंस पे। हमें ओमेगा की मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है so that block will not slip, so that block will not slip on the table, block will not slip on table. क्या ये समझ आया पहले? मैंने क्या बोला कि ये ओमेगा से रोटेट कर रहा है, देखो सवाल समझ लो, ये टेबल है वो ओमेगा से रोटेट कर रहा है, उसके ऊपर हमने एक ब्लॉक रखा, ब्लॉक रखा आर डिस्टेंस से, ओमेगा की मैक्सिमम क्या वैल्यू हो सकती है कि ये ये क्या करेगा, ये स्लिप नहीं हो, मतलब टेबल के ऊपर। तो देखो यहाँ पे फ्रिक्शन क्या टेबल को रोक सकता है? पहले ये बताओ, क्या यहाँ पे फ्रिक्शन टेबल को रोक सकता है?
वो क्या चाहेगा फिर? वो क्या चाहेगा कि इस, ये ब्लॉक जो है वो सर्कुलर पाथ पे मूव करे, हाँ या ना? वो क्या चाहेगा कि ये ब्लॉक भी सर्कुलर पाथ पे मूव कर जाए। अब फ्रिक्शन की कोशिश उल्टी हो गई। वो ये चाहता है कि वो टेबल को तो रोक नहीं सकता, तो क्या चाहेगा कि यार इतना ऐसा कर दो कि ये ब्लॉक भी जो है वो भी सर्कुलर पाथ पे मूव करने लगे। तो फ्रिक्शन की कोशिश क्या है वो मैंने बता दिया आपको। अब आपको सवाल सोचना है, फ्रिक्शन की कोशिश क्या है वो मैंने बता दिया आपको, ठीक है। कोशिश फ्रिक्शन क्या करेगा वो मैंने बता दिया, अब आप वो चीज सोच करके आना, ठीक है।